Welcome to the HR classes मैं Priyanka. आज हम यूपी टेट के लिए जो सीरीज़ करने कर रहे हैं उसको कंटिन्यू करेंगे। किसके लिए? यूपी टेट के लिए। वीडियो को लास्ट तक देखना है, पूरा देखना है, पेपर में बहुत हेल्प करेगा आपको। पेपर में बहुत हेल्प करेगा। पूरी की पूरी वीडियो को आपको देखना है और वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। और अगर आपकी इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारा एक टेलीग्राम चैनल है एच आर क्लासेस ऑफिशियल, तो आप उससे जुड़ सकते हैं, आपको वहाँ इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। सबसे पहले हम हिंदी को करेंगे, पहले हिंदी को करेंगे, फिर उसके बाद जीएस को करेंगे। तो इसमें हम थर्टी क्वेश्चन करते हैं, जिसमें पंद्रह क्वेश्चन जीएस के होते हैं और पंद्रह होते हैं हिंदी के। पंद्रह जीएस के और पंद्रह हिंदी के, ऐसे करके हम थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। इस शब्द का संधि विच्छेद शुद्ध नहीं है, मतलब किस शब्द का संधि संधि विच्छेद जो है शुद्ध नहीं है इनमें से। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऐसा शब्द है जिसका संधि विच्छेद शुद्ध नहीं है। मात्रा प्लस आनंद, सदा प्लस एव, पितृ प्लस अनुमति और परम प्लस औदर्य। तो हमारा जो शुद्ध शब्द नहीं होगा वो कौन सा नहीं होगा, जल्दी बताइए कौन सा नहीं होगा। तो हमारा जो शुद्ध शब्द नहीं होगा वो होगा मात्रा प्लस आनंद। मात्रा प्लस आनंद, मात्रानंद सही है, लेकिन इसका जो संधि विच्छेद है वो गलत है। क्या होता है इसका? मात्र धन आनंद, ये इसका शुद्ध रूप होता है मातृ धन आनंद। और इनमें संधि कौन सी है इन सब में? वृद्धि संधि होगी। वृद्धि संधि किसका उदाहरण है, किस संधि के अंतर्गत आता है? कमेंट बॉक्स से कमेंट करके जरूर बताना। कौन सा कामदेव का पर्याय नहीं है? मैंने कल ही आपको कामदेव के बहुत सारे पर्याय बताए थे, इनमें से बताना है आपको कामदेव का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। अनंग, मनसिज, कर, कद्रप और अरविंद। तो कौन सा नहीं है इनमें से, जल्दी आंसर कीजिए कौन सा नहीं है। जो हमारा अरविंद होता है वो किसका होता है? कमल का होता है, कमल का पर्यायवाची होता है, ना कि कामदेव का। कामदेव के और भी होते हैं जैसे काम, अनंग, मनसिज, करपद, कामदेव, ये सब किसके होते हैं? कामदेव के पर्यायवाची होते हैं। और जो अरविंद यानी कमल के जो होते हैं जलज, वारिद, वारिज और सरसिज, सरसिज, ये सब किसके? ये सब कमल के पर्यायवाची होते हैं, इसलिए इसका जो राइट राइट आंसर होगा वो क्या होगा? अरविंद। आगे देखें क्वेश्चन नंबर थर्ड, खा है तो इनमें से बताना है कि जो खा शब्द है वो कौन सी इनमें से किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? अघोष व्यंजन के अंतर्गत आता है, अल्प प्राण होता है, घोष वर्ण होता है या विवृत होता है। तो कौन से वर्ण के अंतर्गत जो हमारा खा होता है वो आता है, कौन से व्यंजन वर्ग के अंतर्गत आता है? तो किसके अंतर्गत आता है? खा हमारा अघोष जो व्यंजन वर्ग होते हैं उनके अंतर्गत आता है। प्रथम मतलब जो वर्ग होते हैं हमारे, मैंने आपको पढ़ाए थे वर्णमाला में वर्ग, हर वर्ग का प्रथम और द्वितीय, प्रथम और द्वितीय और प्लस जो ऊष्म ऊष्म व्यंजन होते हैं हमारे, पहला दूसरा और हमारे ऊष्म व्यंजन क्या होते हैं? हमारे अघोष होते हैं। और तीसरा, चौथा और पांचवा और यरलव, ये क्या होते हैं? हमारे घोष व्यंजन होते हैं। आगे देखेंगे ऋण मुक्त समस्त पद का विग्रह, मतलब ऋण मुक्त, इसका समास विग्रह करना है, क्या होगा? तो ऋण मुक्त, इसका समास विग्रह क्या होगा? ऋण धन मुक्त, ऋण की मुक्ति, ऋण और मुक्त, ऋण से मुक्त। तो इसका जो शुद्ध समास विग्रह होगा वो क्या होगा? ऋण से मुक्त। क्या होगा? ऋण से मुक्त। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्न में से तत्सम शब्द है, तत्सम शब्द बताना है, इसमें से तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम शब्द कौन से होते हैं? जो संस्कृत भाषा के, जो संस्कृत भाषा से ज्यों के त्यों लिए गए हैं, मतलब संस्कृत भाषा से हमारी हिंदी में ज्यों के त्यों यूज होने लगे उन्हें क्या कहते हैं हम? तत्सम शब्द कहते हैं। और जो अपना संस्कृत से रूप बदल कर हिंदी में आए होते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे तद्भव कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? तद्भव कहते हैं। तो हमसे पूछा तत्सम है, तो लौंग क्या है? लौंग क्या है? हमारा तद्भव है, बहन भी तद्भव है और जवान भी, लेकिन जो पृष्ठ शब्द है वो क्या है? तत्सम है। क्या है? तत्सम। मैंने आपको बताया था ऐसा मात, ऐसी मात्रा, ये, त्रा, आधा शाह, ऐसे जिस शब्द जिसमें आते हैं वो क्या होते हैं? हमारे तत्सम शब्द होते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर पाँच का जो आंसर होगा वो क्या होगा? थर्ड। आगे चलते हैं।
बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। तो बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा नहीं है इनमें से बताना। बहुव्रीहि समास का उदाहरण पंसेरी, बारहसिंगा, कुसुमयुद्ध और दीर्घ बाहु। तो इनमें से आपको बताना है कौन सा जो है समास बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। जल्दी आंसर कीजिए, बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा नहीं है? बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो कौन सा होगा? पंसेरी। पंसेरी किसका उदाहरण है? जो पैसेरी शब्द होता है ये किसका उदाहरण होता है? ये होता है हमारा द्विगु समास का। द्विगु समास का उदाहरण क्या होता है? पैसेरी, यानी जो पाँच किलो जो भाट होता है उसको क्या बोलते हैं? पैंसेरी। और बारहसिंगा किसके लिए यूज होता है? हिरन के लिए। बहुव्रीहि समास का क्या नियम था कि इसमें ना पहला पद प्रधान होता था ना दूसरा, कोई अन्य पद यानी तीसरा पद ही प्रधान होता था, तो वो कौन सा होता था? बहुव्रीहि समास होता था। और कुसुमायुध, कुसुमायुध का अगर समास विग्रह करेंगे तो कुसुम, कुसुम है आयुध, यानी ये जो हमारा समास कुसुमायुध जो शब्द होता है वो किसके लिए यूज होता है? इसका अर्थ होता है कामदेव, कामदेव इनके लिए। तो कुसुमायुध कामदेव। और दीर्घ बाहु का अर्थ होता है दीर्घ बाहु, जिसकी बाहें लंबी होती हैं उसके लिए क्या बोलते हैं? दीर्घ बाहु। तो ये तीनों किसके? बहुव्रीहि समास के उदाहरण हैं। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात, इनमें से किस, इनमें से अकर्मक क्रिया है, मतलब आपको बताना है अकर्मक क्रिया बतानी है। अकर्मक क्रिया में क्या होता था बताइए? अकर्मक क्रिया कौन सी है? पढ़ना, लेना, खाना। सकर्मक क्रिया जो होती थी वो हमारी सकर्मक क्रिया जो होती थी उसमें क्या होता था, हम उसमें प्रश्न चिन्ह लगाकर प्रश्न पूछकर उसे पता लगा सकते हैं कि क्या हो रहा है। लेकिन जो अकर्मक होती है उसमें हम पता नहीं लगा सकते। तो जो हमारा रोना शब्द हो रहा है, पढ़ना क्या पढ़ रहा है, किसको पढ़ रहा है, लेना क्या ले रहा है, खाना क्या खा रहा है, तो ये सारे शब्द क्या है, ये सब हमारी क्या है सकर्मक क्रिया। लेकिन रोना क्या है हमारी अकर्मक क्रिया। क्या रो रहा है, ऐसा कोई वाक्य नहीं बनता है क्या रो रहा है, कैसे रो रहा है, क्यों रो रहा है। लेकिन क्या और किसको जिसमें शब्द लगाकर वाक्य पूर्ण रूप से मतलब अर्थपूर्ण लगे वही क्या कहलाती है हमारी सकर्मक क्रिया कहलाती है। और ये क्या होगी? अकर्मक क्रिया। आगे देखें क्वेश्चन नंबर आठ, रघुपति शब्द किस समास का उदाहरण है? तो रघुपति शब्द किस समास का उदाहरण है? द्विगु में क्या होता था? संख्या आती थी, संख्या का बोध होता है। द्वंद्व में क्या होता है? योजक चिन्ह आता है। और, और एवं या अथवा ऐसे शब्द आते हैं किसमें? द्वंद्व समास में, और योजक चिन्ह आता है। बहुव्रीहि में क्या होता है? बहुव्रीहि में दोनों पदों को छोड़कर कोई अन्य पद प्रदान होता है। तो हमारा जो रघुपति है वो क्या होगा? बहुव्रीहि समास ही होगा। कैसे? रघुकुल के जो पति हैं, रघुकुल के जो पति हैं अर्थात कौन? राम। तो जो रघुपति शब्द ये जो यूज होता है वो किसके लिए प्रयोग होता है? राम के लिए होता है। तो इसमें क्या होगा? बहुव्रीहि समास होगा। आठ का आंसर क्या होगा? सी। और कर्मधारय में क्या होता है? कर्मधारय में विशेषता बताई जाती है, विशेषता बताई जाती है। जैसे श्वेत पत्र, काला घोड़ा, ये सब के किसके कर्मधारय के उदाहरण होते हैं। आगे चलेंगे, संस्कृति की दूसरी मंजिल है। संस्कृत मतलब संस्कृति की दूसरी मंजिल है, हमारे कल्चर की दूसरी मंजिल है। चिरंतर मूल्यों का स... भाई रे भाई, चिरंतर नहीं होगा, निरंतर, निरंतर नहीं होगा, चिरंतर होगा। चिरंतर मूल्यों का संरक्षण, चिरंतर मीन्स होता है पुरातन, यानी जो सदियों से चला आ रहा हो उसको चिरंतर बोलते हैं। मूल्यों का संरक्षण, संगीत कला आदि का संरक्षण, परंपरा और रूढ़ी का आश्रय, आश्रय स्थल और उपयुक्त सभी। तो जो हमारी संस्कृति है इन सबको लेकर चलती है। किससे? तो क्या होगा? उपयुक्त सभी। चिरंतन यानी हमारे पुरातन को लेकर चल रही है, संस्कृत संगीत एवं कला को लेकर चल रही है, परंपरा और रूढ़ी आश्रय को स्थल देती है। तो ये सब क्या है? ये उपयुक्त सभी जो आंसर होगा हमारा वही सही होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर दस को देखेंगे। निम्न में से कौन सा वारिद का पर्यायवाची नहीं है? तो वारिद अगर यहाँ दा लगा हुआ है तो इसका पर्याय बदल जाता है, लेकिन अगर यहाँ जा लगा हुआ था तो ये किसका हो जाता? वारिज अगर लगा होता तो किसका हो जाता? कमल का हो जाता। लेकिन हमसे वारिद का पूछा है तो वारिद, वारिद यानी दा लगा हुआ है, दा से पहचान लेना। ये मेघ, पयोद और घन, ये तीनों किसके पर्यायवाची होते हैं? बादल के पर्यायवाची होते हैं। किसके? बादल के। लेकिन जो अंबुज होता है वो किसका होता है? वो कमल का पर्यायवाची होता है। किसका? कमल का। तो जो बारिद शब्द होगा वो किस, बारिद शब्द का जो सही मतलब पर्याय नहीं होगा वो क्या नहीं होगा? अंबुज। तो आंसर क्या होगा? डी।
और मेघ, पयोद और घन, ये सब किसके? बारिद के पर्यायवाची होते हैं। यड़ संधि का उदाहरण है। बताइए जल्दी, यड़ संधि का उदाहरण है। मैंने आपको बताया था यड़ संधि का उदाहरण क्या होता है। अब यहाँ आप वैसे पढ़ सकते हो कि मैंने आपको बताया था कि वा के आगे आधा अक्षर या या के आगे आधा अक्षर आता है, ऐसे करके कोई भी आधा अक्षर हो सकता है। लेकिन यहाँ अलग दे रखा है तो कौन सा शब्द है? स्वल्प। अब इसमें देखना है आपको जो क्या कहते हैं, एक तो अर्थपूर्ण शब्द निकालना है, अर्थपूर्ण शब्द निकालना है प्लस उपसर्ग निकालना है, उपसर्ग निकालना है। इसी से पता चल जाएगा कि किसमें यड़ संधि नहीं है। सुयल्प, सुधन अल्प है, स्वच्छ, सुधन अक्ष, इसमें भी है, सुधन आगत, स्वागत, स्वांग में नहीं है। स्वांग मीन्स होता है झूठा या दिखावा करना, तो स्वांग शब्द में क्या होता है, ये जो स्वांग शब्द है यही अगर इसको तोड़ेंगे तो कोई अर्थपूर्ण शब्द नहीं निकलेगा। सुधन आंग कुछ अर्थपूर्ण शब्द, तो यही क्या होगा हमारा, यड़ संधि का उदाहरण नहीं होगा। लेकिन बाकी जो तीन है वो किसके, यड़ संधि के उदाहरण है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, किस शब्द में विसर्ग संधि नहीं है? तो आपको बताना है नहीं है को बिल्कुल विशेष ध्यान रखना है, नहीं है का, नहीं है का क्या है, विशेष कर ध्यान रखना है। नहीं है शब्द अक्सर क्वेश्चन गलत करा देता है, तो इस नहीं है शब्द को विशेष करके ध्यान रखें। तो आ जो हमारी विसर्ग संधि नहीं है वो बतानी है आपको किसमें नहीं है, किसमें विसर्ग संधि नहीं है। अनुस्वार, मनोनुकूल, मन इस्पात और पयोद, किसमें नहीं है? तो जो हमारा अनुस्वार है इसमें क्या है, इसमें जो हमारी विसर्ग संधि नहीं है, लेकिन मनः धन अनुकूल, मन धन आ अस्पत अय और पयोद, पयधन पयाधन द, तो सब में क्या है, विसर्ग संधि है। लेकिन विसर्ग संधि कौन सी होती थी, जिसके बीच में ऐसे चिन्ह आता था, वो कौन सी होती थी, विसर्ग संधि होती थी। तो किसमें नहीं है, अनुस्वार शब्द में विसर्ग संधि नहीं है। आगे चलेंगे, किस शब्द में कोई उपसर्ग नहीं है? तो इसमें बताना है उपसर्ग, उपसर्ग कहाँ लगता है, आगे लगता है। तो आपको बताना है किसमें जो है उपसर्ग नहीं लगा हुआ है। तो चार ऑप्शनों में से बताइए किसमें नहीं लगा हुआ है। असुरक्षित सही शब्द होता है, सुरक्षित, सुरक्षित शब्द होता है, और इसके आगे क्या लगा दिया है, आ उपसर्ग लगा दिया है। अप्रत्याशित, प्रत्याशित शब्द होता है, इसके आगे क्या लगा दिया है, आ उपसर्ग लगा दिया है। और सु प्लस सु प्लस आगत, इसके आगे क्या है? सुप्रत्यय लगा। लेकिन स्वार्थ, स्वार्थी जो शब्द होता है उसमें क्या है? उपसर्ग नहीं लगा हुआ है, ये खुद ही एक पूर्ण शब्द है, इसमें कोई भी उपसर्ग नहीं है। तो डी क्या होगा इसका? क्वेश्चन नंबर तेरह का डी आंसर होगा। अधि उपसर्ग से बना शब्द नहीं है, तो इसमें से बताना है अधि उपसर्ग से कौन सा शब्द नहीं बना है। अधि उपसर्ग से बना अध्यापन, अध्यावास्य, अधीर और अध्यादेश। तो किसमें अधि उपसर्ग नहीं है? मैंने आपको अधि उपसर्ग बता पढ़ाया था, तब बताया था कि जहाँ पर भी आधा धा आए, आधा धा जहाँ आता है ऐसे करके, तो उस धा को हटाकर, उस धा को हटाकर क्या कर देते हैं, उस पर छोटी की मात्रा चढ़ा देते हैं, तो वो क्या हो जाता है, हमारा अधि हो जाता है। क्या हो जाता है? अधि हो जाता है। तो आधा धा इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, तो इस तीनों में क्या होगा? अधि उपसर्ग होगा। लेकिन जो अधीर शब्द है इसमें क्या है, इसमें अधि उपसर्ग नहीं होगा। निरपराध में उपसर्ग है, तो निरपराध में कौन सा उपसर्ग है बताना है आपको। सही शब्द क्या होता है? अपराध, और इसमें उपसर्ग क्या लगा हुआ है? निर, निर। तो जो ये वाला शब्द है हमारा क्या होगा? यही राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या है? निर अपराध। क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे, यहाँ से जीएस स्टार्ट हो रही है, जीएस स्टार्ट हो रही है और ध्यान से पढ़ इसको, पंद्रह क्वेश्चन और है, इसके पूरे लास्ट तक देखना है। तो स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह। बच्चों में प्रतिदिन डायरी लिखने, मौसम दर्ज करने एवं उससे संबंधित प्रश्न पूछने पर बच्चों में किस कौशल का विकास होता है? जब बच्चा ऐसे काम करेगा, खुद से डायरी लिख रहा है, प्रश्न पूछ रहा है, चीज़ों को खुद समझने की कोशिश कर रहा है और डायरी लिखेगा तो क्या करेगा, अपना शब्द चुनेगा कि मुझे लिखना क्या है, खुद सोचेगा। तो ऐसे में क्या होता है, हमारा जो संप्रेषण कौशल होता है यानी कम्युनिकेशन जो कौशल होता है वो डेवलप होता है। तो क्या होगा, संप्रेषण कौशल का विकास होगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। अर्थशास्त्र की मूलभूत अवधारणाओं की समझ विकसित की जा सकती है। जब किसी बच्चे में अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमी की जो समझ को विकसित करना है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि बच्चे के दिमाग में वो सारी चीज़ें बनने लग जाए। बाजार के रोल प्ले आयोजन करवा सककर, बैंक पोस्टर ऑफिस पर भ्रमण करवाकर, मूल्य जैवी अमूर्त अवधारणा का उदाहरण द्वारा व्यक्त करके या उपयुक्त सभी। तो आपको बताना है इसमें से राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा। देखो बाजार का रूल प्ले करवाकर जो मतलब रोल जो होगा वो प्ले करवाकर क्या होता है, ये हो सकता है कि हम बाजार में बच्चे को ले जाएं और वहाँ एक बनिए का अगर करवा रहे हैं तो वो क्या है, अपनी इकोनॉमी को समझेगा, कैसे सामान को देना है, कितने पैसे में देना है। बैंक पोस्टर ऑफिस भ्रमण करवाकर ये इससे भी हो सकता है कि बैंक में जाकर बच्चा चीज़ों को समझे, उससे भी कर सकता है। मूल्य जैवी अमूर्त अवधारणा उदाहरणों द्वारा व्यक्त करके उसे उदाहरण दिए जा सकते हैं इकोनॉमी के, उससे भी। तो उपयुक्त सभी क्या होगा, हमारा राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर अठारह, पर्यावरण के अंतर्गत आते हैं। तो पर्यावरण के जो अंतर्गत इनमें से कौन कौन से घटक है वो आएंगे, कि कौन कौन से जो चीज़ें हैं वो आएंगी। देखो पर्यावरण के अंतर्गत पेड़ आता है, पेड़ पौधे, जीव जंतु ये भी आते हैं, रिश्ते नाते और संस्कृति भी आती है। हम हैं मतलब जीव जंतु सब हैं तो उनके साथ क्या रिश्ते नाते भी आते हैं, मकान, सड़कें, पूजा स्थल ये सब भी आते हैं। अनिवार्य से, अरे भैया यहाँ पे ये जो ऑप्शन ही गलत है, उपयुक्त सभी होना चाहिए या ये सभी, ये क्या होगा, ये सभी आते हैं। इसमें आप सभी को नंबर, इसमें क्या है सभी, ये तीनों ही आते हैं किसके, पर्यावरण के अंतर्गत। लेकिन अनिवार्य शिक्षा का कोई मूल्य नहीं है, ये यहाँ ऑप्शन ही नहीं होना चाहिए था, क्या होगा सभी होगा इसका। आगे देखते हैं शारदा एक्ट का संबंध किस से है। तो शारदा एक्ट जो है किससे है, शारदा एक्ट हमारा कब आया था, ये आया था उन्नीस सौ उनतीस में। शारदा एक्ट कब आया था, उन्नीस सौ उनतीस में आया था। और किससे संबंधित था, तो ये बाल विवाह से संबंधित था। बाल विवाह की आयु को इसमें बढ़ाकर कर दिया गया था, जिसमें लड़कों की जो आयु थी, लड़कों की आयु को कर दिया गया था अठारह वर्ष, और जो लड़कियों की आयु थी, लड़कियों की आयु को कर दिया गया था चौदह वर्ष। तो ये शारदा एक्ट किससे संबंधित है, बाल विवाह से संबंधित है। कब आया, उन्नीस सौ उनतीस में आया था, जिसमें लड़कों की आयु अठारह और लड़कियों की चौदह वर्ष कर दी गई थी। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर बीस, बच्चों के लिए सीखने के अवसर प्रदान करने के लिए आप इनमें से क्या नहीं करेंगे। इसको विशेष करके ध्यान रखना है, क्या नहीं करेंगे। बच्चों को समस्या सुलझाने के लिए प्रेरित करेंगे, बिल्कुल करेंगे। बच्चे को जब बच्चा समस्या को समझेगा, उसे सुलझाने की कोशिश करेगा, तभी तो उसको उसके जो माइंड है जो डेवलप हो पाएगा, सोचने की जो शक्ति है उसकी, वो उसका विकास हो पाएगा। उसकी अवधारणात्मक संरचना को स्पष्ट करेंगे। जो बच्चा काल्पनिक चीज़ों को अपने मन में बनाकर बैठा है उसको स्पष्ट करेंगे कि ये ऐसे नहीं ऐसे होती है, तो उससे भी होगा। उन्हें सुझाव व संकेत देंगे कि जिससे वह नया ज्ञान सीख सकें। बिल्कुल देंगे। अगर हम टीचर शिक्षक एक चीज़ बच्चे को बताता है कि बेटा ये ऐसे होता है, तो उसमें क्या है, बच्चा दो चीज़ें अपने आप करके उसको क्या करता है, नए तरीके से सीख सकता है। तो क्या है, ये भी ठीक है। उन्हें सही उत्तर की अच्छी तरह समझा देंगे। ये नहीं करेंगे कि जब बच्चा गलती कर रहा है तो उसको सही उत्तर बता दिया और बात ख़त्म कर दी, तो यही हमारा क्या होगा, गलत होगा। क्योंकि गलत पूछा है तो यही क्या होगा, सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बीस का सही आंसर क्या होगा, डी। और विशेष करके आपको नहीं को ध्यान रखना है इसमें। आगे चलते हैं, बच्चे को समाजीकरण का पहला पाठ कहाँ से प्राप्त होता है? तो बच्चे को अक्सर करके हमारी जो प्राथमिक शिक्षा होती है वो किसको मानी जाती है, परिवार की मानी जाती है। किसकी मानी जाती है, परिवार की मानी जाती है। तो बच्चे का जो पहला पाठ कहाँ से स्टार्ट होता है, वो परिवार से ही होता है। हमारा जो पहला, हमारे अंदर जो पहला संस्कार या पहला स्कूल जो ज्ञान वो कहाँ से मिलता है हमें, अपने परिवार से, अपने मम्मी पापा से, अपने भाई बहनों से, दादा दादी से, इन लोगों से ही मिलता है। तो हमारा जो पहला स्कूल या पहला पाठ वो होगा वो क्या होगा, परिवार होगा। और सेकेंडरी के अंदर क्या आता है, विद्यालय। आगे चलते हैं, प्रोटीन का सर्वोत्कृष्ट स्रोत है, मतलब इनमें से आपको बताना है सबसे अच्छा प्रोटीन का स्रोत कौन सा है। तो दूध है, मांस है, सोयाबीन है, अंडा है। जल्दी आंसर कीजिए क्या होगा, क्या होगा। जो हमारा सोयाबीन है, सोयाबीन है सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा मात्रा में जो प्रोटीन पाया जाता है वो किसमें पाया जाता है, सोयाबीन में ही पाया जाता है। किसमें, सोयाबीन में। आगे देखते हैं, ऊर्जा का पिरामिड होता है। ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है, तो ऊर्जा का जो पिरामिड होता है हमेशा कैसा बनेगा, जल्दी क्वेश्चन आंसर करके बताइए कैसा होगा ऊर्जा का पिरामिड। ऊर्जा का पिरामिड होता है हमेशा सीधा। कैसे, सबसे पहले जो हमारे जैसे हरे पौधों को जो खाते हैं, हरे पौधों को खाते हैं, हरे पौधों को खाने वाला जैसे टिड्डा, टिड्डे को कौन खाएगा, मेढक खा जाएगा। मेढक को कौन खाएगा, सांप, और सांप को मोर, मोर को शेर, और शेर को, शेर को कौन खा सकता है, शेर को खा सकता है मनुष्य। मनुष्य। इनमें कैलोरी भी डिवाइड होती है। जैसे सबसे पहले जो खाएगा उस पर किसकी, बिल्कुल जितनी फुल हज़ार कैलोरीज, उसके बाद कितनी आएंगी सौ, इसे ऐसे ही घटती जाएंगी। इसके बाद कितनी दस, इसके बाद कितनी वन, और जो लास्ट में खाएगा उसके पास सिर्फ वन रह जाएगी। तो क्या होगी, क्वेश्चन नंबर चौबीस, प्रकृति में ऑक्सीजन का प्रमुख स्रोत है। प्रकृति में ऑक्सीजन का प्रमुख स्रोत क्या है? समुद्री जल, वर्षावल, पर्यावरण या हरे पौधे? तो क्या होगा? सबसे जो प्रमुख स्रोत होता है वो होता है हमारे हरे पौधे। हरे पौधे किस तरीके से होते हैं कि ये अपनी जो उत्सर्जन किससे करते हैं, ये ये उत्सर्जन करते हैं जब ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, इससे क्या होता है? ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से हरे पौधों में क्या होता है? ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। तो प्रकृति में ऊर्जा का उत्सर्जन किससे होता है? हरे पौधों से। किसके द्वारा? प्रकाश संश्लेषण द्वारा। छात्रों के लिए सीखने के प्रमुख साधन है। छात्रों के लिए सीखने के लिए प्रमुख साधन है। तो बताइए इनमें से कौन कौन से छात्रों के लिए प्रमुख साधन हो सकते हैं? विभिन्न क्रियाकलापों हेतु सामग्री संकलन बिल्कुल हो सकती है। ग्रंथालय, सर्वश्रेष्ठ एवं प्रोजेक्ट, सर्व एवं प्रोजेक्ट निर्माण या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जल्दी बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? उपयुक्त सभी जो होगा इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस, धूम्रपान से होने वाला प्रमुख रोग है। तो धूम्रपान यानी जो लोग तंबाकू या उस सिगरेट वगैरह इनका सेवन करते हैं उससे कौन से रोग, कौन सा रोग हो सकता है और काफ़ी खतरनाक रोग होता है। तो धूम्रपान करने से कौन सा रोग होता है? कैंसर होता है। कौन सा? कैंसर। और तंबाकू दिवस कब मनाया जाता है? तो ये इकतीस मई को मनाया जाता है। तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? इकतीस मई को। आगे देखेंगे वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस की प्रतिशत मात्रा होती है। वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस की प्रतिशत मात्रा होती है। तो नाइट्रोजन गैस जो होती है हमारी सबसे ज़्यादा यही पाई जाती है। नाइट्रोजन गैस कितनी सबसे ज़्यादा पाई जाती है? कितनी? अठहत्तर परसेंट पॉइंट नौ, अठहत्तर पॉइंट ज़ीरो नौ परसेंट ये क्या पाई जाती है? नाइट्रोजन गैस पाई जाती है। और इक्कीस परसेंट क्या पाई जाती है? हमारी ऑक्सीजन पाई जाती है। क्या पाई जाती है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन कितनी होती है? इक्कीस परसेंट। और नाइट्रोजन अठहत्तर पॉइंट ज़ीरो नाइन परसेंट। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है। तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? जल्दी बताइए, आंसर कीजिए। रिकेट्स किसकी कमी से होता है? ये होता है विटामिन डी की कमी से। किससे? विटामिन डी की कमी से। रतौंधी रोग किससे होता है? तो विटामिन ए की कमी से। स्कर्वी होता है विटामिन सी की कमी से। और जो क्वाशर कोर रोग जो होता है ये होता है प्रोटीन की कमी से। किससे? प्रोटीन की कमी से, क्वाशर कोर।
तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? रतौंधी। विटामिन ए की कमी पूछी थी तो क्या होगा? रतौंधी। क्वेश्चन नंबर उनतीस उनतीस को देखेंगे। विश्राम अवस्था में स्वस्थ व्यक्ति की हृदय की प्रति मिनट धड़कन होती है। मतलब जब विश्राम अवस्था यानी जब व्यक्ति आराम कर रहा होता है तो उसकी धड़कन है यानी कितने बार धड़कती है प्रति मिनट, तो कितनी? बहत्तर बार। कितनी बार? बहत्तर बार। आगे देखते हैं question number thirty, last question होगा। वीडियो कैसी लगी इस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें। इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारा चैनल है टेलीग्राम ऑफिशियल करके, उससे जुड़ सकते हैं आप। तो प्रकृति एवं सामाजिक संस्कृति पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का उदाहरण है। तो इनमें से बताना है आपको प्रकृति एवं सामाजिक सांस्कृतिक, इसका उदाहरण, इसका जो आंसर है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। कल क्लास को देखते टाइम इसका आंसर आप मुझे सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। आज के लिए हम इतना ही करेंगे। क्लास कैसी लगी ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अपने दोस्तों में शेयर करें। यूपी टेट के लिए एक बेहतरीन सीरीज़ चल रही है, ये सभी को बताएं। समझ में आ रहा है कहीं अगर आपको दिक्कत हो रही है तो वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही करेंगे। अपना ध्यान रखना। Thank you so much.